इनकम टैक्स भरने की आखिरी तारीख 31 जुलाई यानी कि आज है। अगर अभी तक आपने अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल नहीं किया है तो भारी नुकसान हो सकता है। अगर इस डेडलाइन तक भी आप रिटर्न फाइल नहीं कर पाते हैं तो फिर किस तरह का नुकसान आपको उठाना पड़ सकता है, वो जानने के लिए पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखिए। नमस्कार, आप देख रहे हैं Janbhawna Times, आपके साथ मैं हूं अंकिता। 31 जुलाई टैक्स रिटर्न फाइल करने की आखिरी तारीख है। हर इंडिविजुअल टैक्स पेयर को अपना रिटर्न समय पर फाइल करना चाहिए। अगर डेडलाइन छूट जाती है तो टैक्स पेयर्स को नुकसान उठाना पड़ सकता है। फाइनेंशियल ईयर 2022-2023 या असेसमेंट ईयर 2023-2024 के लिए इनकम टैक्स रिटर्न जमा करने की आखिरी तारीख 31 जुलाई है। वहीं सरकार ने साफ कर दिया है कि इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल करने की डेडलाइन आगे नहीं बढ़ाई जाएगी। अगर आप किसी कारण से 31 जुलाई 2023 तक अपना आईटीआर दाखिल नहीं कर पाते हैं तो इस काम को पूरा करने के लिए आपको मौके तो मिलेंगे, लेकिन आपको वित्तीय नुकसान इसके लिए उठाना पड़ेगा। तो वो कौन से नुकसान है और कितना नुकसान आपको उठाना पड़ेगा, वो सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो 31 जुलाई के बाद इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने वाले टैक्स पेयर्स को लेट फीस चुकानी होगी। अगर आपकी वार्षिक आय 5 लाख रुपए से अधिक है तो 5,000 रुपए तक और अगर 5 लाख रुपए से कम है तो 1,000 रुपए का जुर्माना देना होगा। जुर्माने के साथ विलंब से रिटर्न दाखिल करने का विकल्प 31 दिसंबर 2023 तक उपलब्ध रहेगा। इसके अलावा समय पर अपना आईटीआर नहीं भरने वालों को टैक्स डिडक्शन में नुकसान झेलना पड़ सकता है। इससे अंततः टैक्स की देनदारी बढ़ सकती है। अगर आप 31 दिसंबर 2023 के बाद आईटीआर फाइल करते हैं तो आपको 10,000 रुपए तक का जुर्माना देना पड़ सकता है। इतना ही नहीं, अगर आप टैक्स पेयर्स की श्रेणी में आते हैं तो जुर्माने के अलावा बकाया राशि पर भी ब्याज का भुगतान करना होगा। इनकम टैक्स के नियम के मुताबिक ऐसे लोगों को जुर्माने के साथ बकाया टैक्स राशि पर 1% महीने के हिसाब से टैक्स का भुगतान करना होता है। अगर आप पर टैक्स रिफंड बनता है तो वो तभी वापस आएगा जब आप टैक्स का पूरा भुगतान कर देंगे। इसके साथ ही देरी से आईटीआर भरने पर टैक्स रिफंड पर ब्याज भी नहीं मिलता है। आईटीआर दाखिल करते समय कम इनकम बताने पर 50% या फिर गलत इनकम की जानकारी देने के लिए 200% का जुर्माना लग सकता है। यानी कि यदि कोई व्यक्ति समय पर अपना आईटीआर जमा नहीं करता है और कम आय दिखाने पर टैक्स की बकाया राशि का उसे 50% और गलत आय दिखाने पर बकाया टैक्स राशि का 200% तक जुर्माना लग सकता है। इसके अलावा इनकम टैक्स के अन्य नियमों के मुताबिक आईटीआर फाइल नहीं करने पर 7 साल तक की सजा भी हो सकती है। आईटीआर फाइल करते समय इस बात का ध्यान रखें कि इस बार न्यू टैक्स रिजीम को डिफ़ॉल्ट में रखा गया है। अगर आप ओल्ड टैक्स रिजीम के तहत आईटीआर फाइल करना चाहते हैं तो फिर आपको इसे खुद से बदलना होगा। तो ये जानकारी आपको कैसे लगी ज़रूर हमें बताइए। जुड़े रहिए Janbhawna Times के साथ। नमस्कार।